मटर पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है चार प्याज है ये, थोड़े से लहसुन है, दो से तीन इंच का अदरक है ये, और ये हमारी पाँच से छः हरी मिर्ची है। अब हम इन सब का पेस्ट तैयार करेंगे। एक ग्राइंडर में मैं इन सबको डाल दूँगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड किया मैंने, बस ऐसे ही हम इसे पीस लेंगे। और एक कढ़ाई में मैंने डाला है चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल। ये हमारे सूखे गरम मसाले जैसे कि दालचीनी और दो बड़ी इलायची काली वाली, अगर आपके पास नहीं है तो आप छोटी वाली हरी इलायची का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दो सूखी लाल मिर्ची, तीन तेज़ पत्ता। ये हमारा छबीला मसाला, ये ज़्यादातर हलवाई इस्तेमाल करते हैं मटर पनीर में। और एक चम्मच डाला है जीरा। अगर आपके पास छबीला मसाला नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अगर आपको इसे लेना है तो आप बहुत ही आसानी से मसालों की दुकान पे आपको आराम से मिल जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे ये अपना पेस्ट जो हमने तैयार किया है। अभी थोड़ा सा रह रहा है ग्राइंडर में, उसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ। चलिए, जब तक हमारे मसाले भुनेंगे, जब तक हम अपना टमाटर का पेस्ट भी तैयार कर लेंगे। लगभग तीन टमाटर बड़े साइज़ वाले मैंने उन्हें पीस लिया है। और हमारा मसाला जब हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, हमें इसे काला नहीं करना है या डार्क ब्राउन नहीं करना है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने टमाटर की प्यूरी। हल्का सा गोल्डन करने के बाद ही हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करके पकाएँगे। इसे भी हमें जब तक ही पकाना है, जब तक इसका ऑयल, ये देखिए बिल्कुल ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने मसाले, एक चम्मच ही तीखी वाली लाल मिर्ची और अब हम डालेंगे एक चम्मच, ये है किचन किंग। किचन किंग से मटर पनीर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और एक चम्मच मैंने इसमें डाला है ये कश्मीरी लाल मिर्ची, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और दो चम्मच है ये धनिया का पाउडर, एक चम्मच हल्दी और ये हमारा आधी चम्मच काली मिर्ची पिसी हुई। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा आपकी सब्जी में, इसे स्किप बिल्कुल भी ना करें काली मिर्ची पिसी हुई को। सारे मसाले हम अच्छे से भूनेंगे, धीमे आंच पर हमें भूनना है।
हमारी सब्ज़ी जब भी अच्छी बनती है जब हम सारे मसाले अच्छे से भूनते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रहे, मसाले हमें जब तक भूनना है जब तक कि हमारा तेल ऊपर ना आ जाए। अब हम मैं इसे पाँच मिनट के लिए बिल्कुल धीमे आंच पर पकाऊँगी और बीच बीच में मैं इसे चेक भी करती रहती हूँ, आप भी चेक कर लीजिए बीच बीच में। ये देखिए बिल्कुल अभी ये हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी अपने मटर। मटर मैंने फ्रोज़न वाली इस्तेमाल करी है। अगर आप नॉर्मल छिलके वाली मटर लेते हैं ना तो आप उसे बॉईल करके ही डालें, वरना वो कच्ची रह जाती है। मैंने इसमें डाला है एक गिलास पानी। अच्छे से भूनने के बाद ही डालना है एक गिलास पानी। ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा डालना है। हमें बिल्कुल लाइट ग्रेवी, बहुत ही हल्की थिक वाली ग्रेवी की सब्ज़ी मैं बना रही हूँ उसमें। ये देखिए, अब एक मिनट हम इसे ढक देंगे। एक मिनट के बाद मैं इसमें डालूँगी नमक। पहले इसे एक बार थोड़ा चेक कर लेते हैं। नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। मैंने इसमें डाला एक चम्मच, आप अपने हिसाब से डाल दीजिए। बिल्कुल धीमी आंच पर मैं ये सब्ज़ी तैयार कर रही हूँ। अब इसे ढककर हम लगभग 10 मिनट के लिए पकाएँगे बिल्कुल धीमी आंच पर। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। इसमें हम डाल देंगे अपने पनीर कटे हुए, लगभग आधा किलो पनीर है ये, और इसे मिक्स कर देंगे सब्ज़ी में बिल्कुल हल्के हाथों से। अगर आप ज़्यादा फोर्स करेंगे तो हमारे पनीर टूट जाएंगे। अब मैं इसमें डालूंगी गरम मसाला। एक चम्मच गरम मसाला डाला है लगभग, हाथों से ऐसे ही इस पर ऐसे डाल देना है और इसे भी मिक्स कर देंगे। और इसे हम ढककर पाँच मिनट पकाएंगे धीमी आंच पर। पूरी सब्जी मैंने धीमी आंच पर पकाई है। पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब मैं इसको बंद कर दूंगी क्योंकि अब ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी, तो इतनी काफ़ी है। अब हम इसे बंद कर देंगे। देखिए कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। अब मैं इसे एक बाउल में इसमें निकाल के दिखाती हूँ आपको। अब मेरी सब्ज़ी बहुत गर्म है, तो जैसे ही ये ठंडी होगी तो इसमें थिकनेस भी अच्छी आ जाएगी और इसमें कलर भी अच्छा आ जाएगा। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, प्लस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली सारी रेसिपीज़ आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।